हेलो फ्रेंज नमस्कार एं सस्टिकाल कैसे हैं आप लोग आज मैं आपके सामने एक बहुत ही जबरदस्ट टॉपिक लेकर आई हूँ बहुत बार मैं रिपीट कर चुकी हूँ लेकिन अब जो मैं आपको बताने वाली हूँ यह आप खुद अपने चार्ट में उबसर्व करिए और अपनी लाइफ से कनेक्ट कीजिए कि जो आपके साथ प्रॉब्लम्स चल रही है क्या वाकी यह आपके चार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स चल रही है कि नहीं चल रही है आप मेहनत बहुत करते हो सारा दिन सारा रात आप अपनी वर्क पे फोकस रखते हो लेकिन फिर भी आपको वो रिजल्ट नहीं मिल पारे वो सफलता नहीं मिल पारी जो आप चाह रहे हो और जिसके आप हगदार थे उसकी रीजन क्या है उसका रीजन है कि आपके चार्ट में जो सूरे है उसका जो प्लेस्मेंट है वो अच्छा नहीं है अगर सूरे किसी भी खराब प्लैनेट के साथ बैठता है इस्पेशली अगर वो राहू के साथ बैठता है तो सूरे में जो है वो दोश लग जाता है उसमें एक्लिप्स लग जाता है जो की अच्छा नहीं होता है चाहे आप महनत करते जाओ आपको वो रिजल्ट नहीं लगेगा For example, अगर सूरे और राहू 10th हाउस में इखटे बैड़ जाते हैं या राहू की दृष्टी सूरे पे पढ़ जाती है तो भी ये दोश लग जाता है आप चाहे जितनी भी महनत करते रहो आपके काम नहीं बनेंगे और आपको आपकी वर्क प्लेस में वो सफलता नहीं मिलेगी वो इज़त नहीं मिलेगी, वो मान सम्मान नहीं मिलेगा अगर आप बिजनस करने की सोच रहे हो तो आप बिल्कुल भी बिजनस मत करियेगा क्योंकि आपका जो सूरह है वो खराब हो चुका है अगें आपको वो रिजल्ट नहीं मिलेगा जिसके आप अगदार हो फिर सेकेंडली क्योंकि वो पार्टनर्शिप से रिलेटेड है इसलिए में बात करने हूँ और सेकेंड है आपकी मैरेड लाइफ जो है वो बहुत ही सादा लाइक इनिशियल स्टेजिस पेशली आपको सफलता नहीं मिलेगी जो आपके डिजायर्स हैं जिस चीज को आप चाहा रहे हो कि आपको जो खुश्या मिलनी चाहिए वो आपको नहीं मिलेगी ठीक है लेकिन ये है कहीं कुछ को चार्ट मैंने देखेंगे अगर सूरे सेविन्थ हाउस में बैठा हुआ है और अच्छे प्लानेट उसको एस्पेक्ट कर रहा है स्पेशली गुरू तो वो सेपरेशन को बचा सकता है नहीं तो बहुत से केसे में होते हैं कि अगर सूरे रहु इखटे बैटे हैं तो मेरिड लाइफ बहुत ही खराब हो जाती है और डिवोर्स के भी चांसे आ जाते हैं दूसी बात यह है कि अगर आपका सेविफ रह है सूरे बेठा जो आपका पार्टर कहीं न कहीं अडियल भी होता है जो उसने ठान लिया उसक करेगा लेकिन इसका positive भी है ऐसा नहीं कि सूरे अगर आपके 7th house में बैठा है तो आपका जो partner है वो खराबी मिलेगा ऐसा नहीं है वो आपको मान सम्मान देगा अच्छी चीजों में भी वो अगर उसने determined हो गया वो determination देता है और depend करता है अच्छे planet उसको देख रहे हैं तो वो अच्छी चीजों में determination दरता है और आपकी life अच्छी होती है and secondly कि अगर आपका सूरे दूशित है और वो especially अगर 8th house से related है तो आप देखोगे आपके जो health issues है especially related to your headache your head यानी headache या migraine आपको अवश्य होगा और उसका एक ही उपाए अब मैं आपको बताती हूँ जो आप करो और करना चाहिए अगर आपके चार्ट में कहीं न कहीं सूरे खराब है तो ये आप उपाई जरूर करिए पहला उपाई ये है कि आप सूरे के बीज मंत्र जरूर आप जाप करना start कर दो अगर आपने नहीं किया है secondly सूरे को जरूर जल दिया करो ताकि आपके जो प्लैनेट में जो भी खराब है उसका जो असर है वो धीरे धीरे ठंडा पड़ता जाए और वो असर आपको कम देखे third आप जो हो सूरे के लिए यानि अपने रॉयल लाइफ को पाने के लिए अच्छा असर देखने के लिए आप संडे वाले दिन गुर लीजे और थोड़ा सा आप एक प्लेट में गेहू ले लिजे ठीक है गेहू और गुर ले लिया और उसके सामने उसको अपने साथ में र क्या करना है आपने वो गुर और केहू आपने गउमाता को खिला देना है ये आप रेगुलर बेसिस पे आप संडेईज को करिए आप देखोगे कि आपका जो सूरे का जो नेगिटिव एफेक्ट है वो कम होना शुरू हो गया है तो आप इतना करिए और आप देखोगे कि जो royal life है जिसकी कमी हो रही थी जहां आपको struggle दिख रही थी जिस भी house में सूरे खराब होगा वो आपको तकलीव देगा तो आप अपने planets को ठीक करी क्योंकि सूरे जो है वो बहुत ही important है आपके chart में ठीक होना because सूरे खराब है तो आपकी life में struggle रहे की ही रहेगी और एक positive ची अच्छा है तो आपकी कहीं न कहीं government से relation अच्छे होते हैं या कोई ऐसा व्यक्ति आपको government से related आपकी मदद करेगा या आपके government job मिलने के बहुत ही जादा यारी it is there कि आपको government job मिल सकती है या high profile वाईली job आपको मिल सकती है आप टेचार्ट को देखिए कि आपका सूरे कहा स्थित है और सबसे लास्ट है कि आप सूरे लॉकेट को जरूर पहने सूरे लॉकेट आपको शक्ति देगा और आपको बहुत जादा आपको power देगा तो यह आप छोटे छोटे उपाय करिए और अपने सूरे को strong करिए